हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि अच्छे ही होंगे। मैं आशीष पांडे स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Ashu में। कल के वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि विश्व की कुल कितनी जलसंधियां हैं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। सारी के बारे में हम लोगों ने बात की थी, जितनी जलसंधियां थी उन पे बात हो गई। और आज का जो वीडियो है इसमें हम लोग बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक वर्षा तथा वर्षा के प्रकार के बारे में। और इसके तहत हम लोग देखेंगे चक्रवात तथा प्रतिचक्रवात को भी, कि चक्रवात बनता कैसे है और कहाँ उसका कितना प्रभाव पड़ता है। तो आइए बिना किसी देरी के आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो में लास्ट तक बने रहे, सारी चीजें वीडियो में आप लोगों की क्लियर हो जाएंगी। ठीक, आइए सबसे पहले हम लोग देखेंगे किसे, वर्षा तथा इसके प्रकार। अब दिमाग में ये क्वेश्चन आता है कि वर्षा के बारे में हम लोग बात करेंगे तो सबसे पहले तो ये जानना जरूरी है कि वर्षा कहते किसे हैं। वर्षा उसे कहते हैं जैसे कि वायु में हमेशा जलवाष्प की उपस्थिति होती है, आप लोग जानते हैं, तभी वर्षा होती है। तो इसे हम लोग ऐसे देखेंगे कि वायु में उपस्थित जलवाष्प जब संघनित होकर वह पानी की बूंदों में कन्वर्ट हो जाता है, वही धरातल पर गिरता है, जिसे हम लोग वर्षा बोलते हैं। इसे समझने के लिए एक डायग्राम का हम लोग यूज करेंगे। देखिए, ये है हमारा महासागर, ये सूर्य, सूर्य का प्रकाश जब इस पर पड़ेगा किस पर, महासागरीय जल पर, तो यहाँ क्या होता है, यहाँ का जो जल होता है, जब प्रकाश ऊर्जा यहाँ पड़ेगी तो यह धीरे धीरे जलवाष्प के रूप में ऊपर जाता है, ऐसे करके। ठीक, तो यहाँ होते हैं बादलों के निर्माण। समझ रहे हैं आप लोग, यहाँ पर बादल का निर्माण होता है। जब यहाँ की जलवाष्प ऊपर जाएगी वायु में, वायु से प्रतिक्रिया करेगी, बादल का निर्माण होगा। और जब इस बादल में जो जलवाष्प है वह क्या करेगी, संघनन की क्रिया करेगी। संघनन करके जब वो संघनित होती है तो क्या बन जाती है, वर्षा की बूंद। पानी में जो जलवाष्प होती है वो बूंद बन जाती है, तो वही फिर बारिश होती है धरातल पर या महासागरों में। उम्मीद करता हूं कि आप लोग समझ गए होंगे कि वर्षा किसे कहते हैं। अब हम लोग बात करेंगे कि वर्षा कितने प्रकार की होती है। ठीक, वीडियो में लास्ट तक बने रहे, सारी चीजें क्लियर होंगी, बहुत इजीली बात करूंगा मैं, कहीं भी आप लोगों को कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। वर्षा तीन प्रकार की होती है। वर्षा के प्रकार, वर्षा कुल तीन प्रकार की होती है। पहली संवहनीय वर्षा, दूसरी पर्वतीय वर्षा, और जो तीसरी है आपकी संवहनीय वर्षा, पर्वतीय वर्षा, और तीसरी आपकी जो मैंने अभी बात की चक्रवातीय वर्षा। तो इन्हीं तीनों के बारे में हम लोग आज डीपली नॉलेज लेंगे। यहां से क्वेश्चन हमेशा बनता हुआ आया है हर एग्जाम में। तो सबसे पहले हम लोग किस पर बात करेंगे? संवहनीय वर्षा पर। ठीक है, देखिए अभी मैंने डायग्राम बनाया था किसका? वर्षा का। हम लोग बात करने वाले हैं संवहनीय वर्षा। इस तरह से मैं डायग्राम बनाऊंगा कि आप लोगों को डिफिनीशन मुझे नहीं बतानी पड़ेगी, खुद ही आप लोग बता देंगे कि सर हाँ इसकी डिफिनीशन ये होगी। देखिए, सूर्य, महासागरीय सतह, सूर्य का प्रकाश पड़ा कहां? महासागर पर। ठीक, अभी मैंने बताया वर्षा की डिफिनीशन मैं बता रहा था। सूर्य का प्रकाश पड़ा किस पर? महासागर पर। महासागर से यह जलवाष्प के रूप में ऊपर गया, जलवाष्प के रूप में ऊपर गया, संघनन की क्रिया किया, क्या बना? बादल। ठीक है, और उसके बाद ये बादल जब बना, यहां वर्षा की बूंदें तैयार हुई, तो यही बादल, ये आपका स्थल भाग है। ठीक, यहां आकर ये पानी गिराती हैं, इसे हम लोग वर्षा बोलते हैं। धरा समंदर से, महासागरों से, सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा से प्रतिक्रिया करके ये वायु में प्रवेश करती हैं, ऊपर की ओर जलवाष्प बन के जाती हैं। और जब जलवाष्प वायु से प्रतिक्रिया करता है, संघनन की क्रिया करता है, तो वहां क्या होता है? पानी बनता है, वर्षा की बूंद बनती है। और फिर वही बादल, वो पानी आपको वर्षा के रूप में धरातल पर गिराते हैं। तो कुछ पानी धरातल के अंदर चला जाता है और कुछ पानी ऐसे सतह से नदियों के माध्यम से फिर महासागर में आ जाता है। तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं? चक्रीय क्रम। चक्रीय कैसे? यहां से पानी उठा जलवाष्प के रूप में, बादल बना, बादल वर्षा किया, पानी कहाँ गया? धरातल पर। और धरातल से काफी पानी कुछ नीचे गया धरातल के अंदर, और जो पानी बचा हुआ नदियों नालों के माध्यम से धीरे धीरे करके महासागर में पहुंच गया। तो यही पानी ऊपर गया, जलवाष्प की क्रिया किया, संघनित हुआ और बादल बना, बादल से बारिश हुई, फिर यही पानी महासागर में आता है। तो ये चक्रीय क्रम बोलते हैं इसे। पूछता है चक्रीय क्रम किसे कहते हैं। और सबसे बड़ा क्वेश्चन इसमें बनता है कि वर्षा के लिए कौन सी क्रिया होती है बादलों में, तो वो संघनन की वजह से वर्षा होती है। तो हम लोगों ने देख लिया संवहनीय वर्षा। अब हम लोग बात करेंगे किस वर्षा की? पर्वतीय। सब लोग इजीली, आप लोग, मैं तो कहूंगा डायग्राम बना बना के सारी चीजें समझने की कोशिश किया करिए। मैं पूरी कोशिश करता हूं कि एकदम इजीली आप लोगों को बताऊं। दूसरी वर्षा पर्वतीय वर्षा, ये क्या होती है? इसमें भी सेम प्रोसेस होता है। इसमें एक डिफरेंस है, जब यहां बादल का निर्माण होगा, जलवाष्प जाएगा, ठीक है, प्रकाश यहां पड़ेगा, ऊर्जा, जलवाष्प जाएगा यहां, तो यहां मैं बना देता हूं पर्वत, ठीक। तो जब ये बादल पर्वत की तरफ जाएगा तो पर्वत इसका मार्ग अवरुद्ध कर देता है। पर्वत इसका मार्ग क्या करता है? अवरुद्ध कर देता है, आगे नहीं बढ़ पाता। तो यहां से सॉरी, जो बादल ये होता है ये ऊपर की ओर चला जाता है ऐसे, ठीक। फिर यहां से बारिश करता है ये। तो ये जो बरसात होती है इसे हम लोग क्या बोलते हैं? पर्वतीय वर्षा। इसी के तहत आपके इंडिया में ही मेघालय में जो आपका मासिनराम है, जहां भारत में ही नहीं पूरे विश्व में सबसे ज्यादा वर्षा कहाँ होती है? मासिनराम में। तो वह पर्वतीय वर्षा है। आपके जो जितने भी पूर्वांचल के आपके हैं स्टेट, जैसे आपकी सेवन सिस्टर में सिक्किम और सेवन सिस्टर जो आपका अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम, आसाम, त्रिपुरा, मेघालय, ये सारे जितने स्टेट हैं यहाँ पर पर्वतीय वर्षा होती है। तो विश्व में सबसे अधिक जो वर्षा होती है पर्वतीय वर्षा के तहत होती है। किधर? अपने मेघालय में होती है, मासिनराम में। चेरापूंजी था, चेरापूंजी के बाद अब मासिनराम में होती है सबसे ज्यादा वर्षा। तो उम्मीद करता हूं पर्वतीय वर्षा भी आप लोगों के समझ में आ गई होगी। अब हम लोग बात करेंगे किसके बारे में? चक्रवातीय वर्षा। इस टॉपिक पर बात होगी चक्रवातीय वर्षा। तीसरा, ये थोड़ा आपका समझने योग्य है, वो तो डायग्राम से आप लोग समझ गए, इसमें भी डायग्राम बनाऊंगा, लेकिन इसे आप लोग ऐड करते जाएंगे, माइंड में सेटअप करते जाएंगे एक एक पॉइंट, जिस स्टेप बाय स्टेप मैं बात करूंगा आप लोग नोट्स भी साथ में बना रहे होंगे, उम्मीद करता हूं, तो सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। देखिए अब जो मैं बात करूंगा, पर्वतीय वर्षा हो गई आपकी, और कौन सी वर्षा हो गई? पहली वर्षा जो थी संवहनी वर्षा, और जो तीसरी है वो है आपकी महासागरीय वर्षा। महासागरीय वर्षा सॉरी तीसरी है जो आपकी वो चक्रवाती वर्षा।
चक्रवाती वर्षा कैसे होती है, चक्रवात बनता कैसे है, आइए इसे समझते हैं। चक्रवात हमेशा महासागरों में बनता है और जो चक्रवाती वर्षा होती है ज्यादा से ज्यादा महासागरों में होती है, उसके बाद कुछ दूर तक तटीय राज्यों में होती है। ठीक है, देखिए हर चीज में अगर डायग्राम बना के समझाऊंगा सारी चीजें आप लोगों के माइंड में सेट हो जाएंगी और उम्मीद करता हूं कि आप लोग भी डायग्राम बना के ही समझते होंगे। देखिए ये हमारा महासागर हो गया। चक्रवात का निर्माण कैसे होता है, ऐसे, ठीक। इसमें क्या होता है, चक्रवात का निर्माण देखिए कैसे, इसकी परिभाषा पहले देखते हैं कि चक्रवात का निर्माण कैसे होता है। जब किसी स्थान पर निम्न वायु दाब होता है और उसके चारों तरफ उच्च वायु दाब होगा तो क्या होगा कि जो हवा होगी वो चारों तरफ ऐसे घूमने लगती है। कैसे? यहाँ की जो स्थिति है हमारी, ये है केंद्र, यहाँ का जो वायु दाब है वो निम्न है और ये बाह्य स्थल है, बाह्य केंद्र है इसका मतलब कि बाह्य भाग है, तो यहाँ का जो वायु दाब होगा वो उच्च होगा। तो वायुमंडल के वायु दाब वाले चैप्टर में मैंने आप लोगों को क्या बताया था कि जो वायु होती है हमेशा वो उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की ओर गति करती है, लेकिन जब ये गति करेगी ऐसे गोलाकार में घूमते हुए तो जो वायु की दिशा होगी वो ऐसे होगी, ठीक, इस तरह से वो गति करेगी, कहां अंदर जाने की कोशिश करेगी, लेकिन वह केंद्र तक नहीं पहुंच पाती है। जो उच्च वायु होती है, उच्च वायु दाब से जो वायु आती है वह केंद्र तक नहीं पहुंच पाती है, इसलिए यहाँ का वायु दाब हमेशा निम्न बना रहता है और चक्रवात की स्थिति बनी रहती है। तो यह कारण है चक्रवात बनने का। और इससे भी रिलेटेड कुछ पॉइंट है, मैं आप लोगों को बताता हूं। देखिए ये जो केंद्र है, केंद्र को क्या बोलते हैं? आंख बोलते हैं। केंद्र को, चक्रवात का जो केंद्र है उसे आंख बोलते हैं। और चक्रवात बनने के लिए आपके दो कारण हैं, ठीक, कौन कौन से कारण हैं? पहला कारण 27 डिग्री टेम्परेचर होना चाहिए, तापमान। अगर इससे कम तापमान होगा तो चक्रवात नहीं बनेगा। और जो दूसरी स्थिति है कोरियोलिस बल, कोरियोलिस बल। जब कोरियोलिस बल काम करता है, कोरियोलिस बल बनता कैसे है, पृथ्वी की गतियां चैप्टर हम बताए थे, उसमें मैंने बात की थी कोरियोलिस बल किसे कहते हैं। पृथ्वी अपने अक्ष पर घूर्णन कर रही है, घूर्णन करने की वजह से जो गति उत्पन्न होती है, जो ऊर्जा निकलती है, उसे कोरियोलिस बल कहते हैं। और कोरियोलिस बल दोनों ध्रुवों पर सबसे ज्यादा होता है, विषुवत रेखा पर कोरियोलिस बल की स्थिति उतनी ज्यादा नहीं होती है। इसलिए आपके जो विषुवत रेखा इक्वेटर पर जितनी भी कंट्रियां हैं उनमें कभी चक्रवात आने की स्थिति नहीं बनती है। जब भी बनेगी तो या तो 5 डिग्री उत्तरी अक्षांश या 5 डिग्री निम्न अक्षांश के तरफ ही ये चक्रवात की स्थिति बनती है। तो इसे क्या बोलते हैं, केंद्र। इसे प्रभावित करने वाले दो कारक हैं, एक कारक और है आपका जो मैं बता चुका हूं इसी में, उच्च तथा निम्न वायुदाब। उच्च वायुदाब तथा निम्न वायुदाब की स्थिति होगी तभी चक्रवात की स्थिति बनती है। अब ये तो चक्रवात की डेफिनेशन थी, चक्रवात क्या है, कैसे है। अब मैं बात करूंगा कि ये बरसात कैसे करता है, वर्षा कैसे होती है इससे। देखिए ये आप लोग लिख चुके होंगे, मैं इसे रफ कर देता हूं। ये हो गया आपका स्थल, ठीक है। और जब यह चक्रवात महासागर से निकल के स्थल की ओर जाता है, जब यह चक्रवात महासागर से स्थल की ओर गति करता है तो स्थल की ओर जाने पर जो इसके केंद्र का निम्न वायुदाब है, ये धीरे धीरे यहाँ पे जो ऊर्जा होती है जिसकी वजह से यह चक्रवात बनता है वो कम होने लगती है। क्या होती है, जब यह स्थल की ओर गति करता है तो इसको जो ऊर्जा मिलती थी महासागर से निम्न वायुदाब का, जब यह स्थल की ओर जाएगा तो कुछ दूर पर जाने पर इसमें क्या होता है कि इसके केंद्र की जो निम्न ऊर्जा है वो उच्च ऊर्जा में कन्वर्ट होने लगती है। क्यों? क्योंकि यह जो हवा इसमें गति करके अंदर की ओर प्रवेश करने की कोशिश कर रही है वो धीरे धीरे केंद्र तक पहुंचने लगती है, क्योंकि वहां क्या होता है, तापमान वहां का ज्यादा होता है, स्थल भाग में तापमान ठीक ठाक होता है। तो इस वजह से यहाँ पर भी उच्च वायु दाब क्रिएट हो जाता है, तो धीरे धीरे चक्रवात समाप्त हो जाता है। ठीक, तो इससे जो वर्षा होती है कुछ दिनों तक या कुछ घंटों तक, कुछ दिनों तक या कुछ घंटों तक चक्रवाती वर्षा होती है। अब मैं बात करूंगा पृथ्वी पर जो अक्षांश हैं, उन अक्षांशों को जब कटिबंध वाला चैप्टर हम पढ़ाए थे, कितने अक्षांशों में कितने कटिबंधों में बांटा गया है, कटिबंध के बारे में मैंने बात की थी आप लोगों से। तो अब बताऊंगा कि कटिबंध में कैसी चक्रवाती वर्षा होती है।
देखिए ये पृथ्वी की स्थिति है, ये आपकी इक्वेटर लाइन है, भूमध्य रेखा, इसके ऊपर नॉर्थ, मैं हिंदी में लिख देता हूं आप लोगों की समझ में अच्छे तरीके से आएगा। ये जो उत्तरी गोलार्ध हो गया आपका और ये दक्षिणी गोलार्ध हो गया। तो जो उत्तरी गोलार्ध की स्थिति है, उत्तरी गोलार्ध में यह कैसे चलता है चक्रवात? एंटी क्लॉक, एंटी क्लॉकवाइज, मतलब घड़ी की विपरीत दिशा में, जैसे घड़ी जिस दिशा में गति करती है टिक टिक करके सुइयां उसकी चलती है, आप लोग देखेंगे एंटी क्लॉक में। और दक्षिणी गोलार्ध में क्लॉकवाइज होता है, दक्षिणी गोलार्ध में क्लॉकवाइज होता है। तो ये स्थिति एक हो गई इसकी। उसके बाद एक स्थिति क्या बनती है, कटिबंध कैसे हैं। देखिए शीतोष्ण कटिबंध, उष्ण कटिबंधी चक्रवात, चक्रवातों के प्रकार को भी यहीं पर हम लोग समझ लेते हैं। चक्रवात के प्रकार, पहला उष्ण कटिबंधीय चक्रवात और जो दूसरा है आपका शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात। याद करिए आप लोग वो चैप्टर जिसमें मैंने वायुदाब और कटिबंध के बारे में बात की थी, तो कटिबंध के बारे में सारी चीजें क्लियर कर दी थी मैंने। इसकी जो स्थिति है हम लोग पृथ्वी के थ्रू समझेंगे कि पृथ्वी में कहां पर कौन सा चक्रवात पाया जाता है। ये आपकी कौन सी हो गई रेखा, इक्वेटर रेखा हो गई। उसके बाद देखेंगे ये 30 से 35 डिग्री, 30 से 35 डिग्री और ये 30 डिग्री, यहां से यहां तक 30 डिग्री। तो ये जो स्थिति है, गर्मी आज बहुत लग रही है यार, देखिए मैं लिख देता हूं 30 डिग्री, 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश, 30 डिग्री दक्षिणी अक्षांश में जो स्थिति बनती है वो, सॉरी, जो 30 डिग्री उत्तरी और 30 डिग्री दक्षिणी बनती है वो आपकी कौन सी बनती है, उष्णकटिबंधीय।
उष्ण कटिबंधीय चक्रवात यहीं पर आते हैं। यहां 30 डिग्री और इस 30 डिग्री के बीच में उत्तरी अक्षांश 30 डिग्री, दक्षिणी अक्षांश का 30 डिग्री के अंदर उष्णकटिबंधीय चक्रवात आता है। और इसी 30 से 65, ये है आपका 65 डिग्री। तो यहां और यहां जो चक्रवात आता है आपका शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात आता है। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात यहां बनता है। तो क्या बात इससे निकल के आती है, मैं डायग्राम क्यों बना के समझाता हूं हर बार। क्या होता है कि पृथ्वी को कई कटिबंधों में बांटा गया है और हर जगह का तापमान और हर जगह का जो रेशियो होता है, वर्षा का हो चाहे जलवायु हो, हमेशा डिफरेंट होता है। तो इसलिए जितने अक्षांश बांटे गए हैं वहां पर चक्रवात की भी स्थिति ठीक नहीं होती, एक जैसी कभी नहीं होती। तो इसलिए आप लोग देखेंगे 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश से 30 डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक उष्णकटिबंधीय चक्रवात, और ऊपर के 30 डिग्री से 65 डिग्री में कौन सा चक्रवात, शीतोष्ण कटिबंध चक्रवात, और 30 से 65 डिग्री दक्षिणी गोलार्ध में भी शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात आते हैं। तो इसके लिए हम लोग अब बात किस टॉपिक पर करेंगे कि जो इनकी कुछ इंपॉर्टेंस है। सबसे पहले देख लेंगे हम लोग शीतोष्ण कटिबंध, ठीक है, ये समझ गए होंगे आप लोग। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात ये क्या होते हैं, पछुआ पवन के तहत आते हैं। पछुआ पवन के बारे में बात किए थे, कौन सी बात, उसमें वायुमंडल में पछुआ पवन की वजह से इनकी जो दिशा होती है कैसी होती है, पश्चिम से पूर्व की ओर ये गति करते हैं। तो इसमें शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात में उतना ज्यादा इंपॉर्टेंस कुछ नहीं है, यही बस आप लोग इसकी गति पता किए रहे कि जो पछुआ पवन के तहत यह उष्णकटिबंधीय चक्रवात आता है, ठीक है, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात आता है। बात करते हैं उष्णकटिबंधीय चक्रवात की, जहां से क्वेश्चन बनता है एग्जाम में हमेशा। उष्ण कटिबंधीय चक्रवात, उष्णकटिबंधीय चक्रवात क्या है, इसके तहत जो इसकी स्थिति अभी मैंने आप लोगों से बताई कि इसकी स्थिति है 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश से 30 डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक।
इसके काफी सारे नाम दिए गए हैं, चक्रवात के काफी सारे नाम दिए गए हैं और वो नाम एग्जाम में डायरेक्ट पूछ लेता है कि यहाँ इस चक्रवात का नाम क्या है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हम लोग इस चक्रवात का नाम कहाँ देखेंगे? अरे अपने इंडिया में, भारत में इसे खुद ही बोल रहे हैं हम लोग चक्रवात। उसके बाद देखेंगे कहाँ? अमेरिका, यूएसए और मैक्सिको में। यूएसए और मैक्सिको में इसे क्या बोलते हैं? टॉर्नेडो। यूएसए और मैक्सिको में इसे क्या बोलते हैं? टॉर्नेडो। और उसके बाद कौन सा आता है? कैरेबियन सागर। बताऊंगा उसकी स्थिति कहाँ है। कैरेबियन सागर, कैरेबियन सागर में उसे हम लोग क्या बोलते हैं? हरिकेन। ये बड़े बड़े इसलिए लिख रहा हूं कि आप लोग इसे याद करिए। हाँ, अब कैरेबियन पर बात करेंगे। जो कैरेबियन द्वीप है आपका, आप लोग जब देखेंगे कौन सी खाड़ी? मैक्सिको की खाड़ी, उत्तरी अमेरिका में मैक्सिको पड़ता है आपका। अमेरिका सबसे ऊपर, कनाडा, अलास्का, उसके नीचे अमेरिका, यूएसए, उसके नीचे मैक्सिको पड़ती है। मैक्सिको की खाड़ी है, वहीं साइड में आप लोग देखेंगे तो कहां पर? अटलांटिक महासागर में ही आपके पड़ती है, उत्तरी अटलांटिक में ही। क्या ऐसे ऐसे छोटे छोटे द्वीप है। जो आपका वेस्ट इंडीज है वो स्थिति है कहाँ की? कैरेबियन सागर की। ठीक, कैरेबियन सागर वहीं पर पाया जाता है। तो ये हो गया कैरेबियन सागर में हरिकेन के नाम से। इंडिया में चक्रवात या इसे Cyclone बोलते हैं, यूएसए प्लस मैक्सिको दोनों में टॉर्नेडो के नाम से बोलते हैं। और इसकी जो टॉर्नेडो की उत्पत्ति होती है यूएसए से नहीं होती, वो मैक्सिको से होती है, इसलिए मैंने मैक्सिको को भी यहाँ इंक्लूड किया है। मैक्सिको, उसके बाद कैरेबियन सागर, उसके बाद हम लोग देखेंगे चीन में। चीन में इसे क्या बोलते हैं? चीन का तो नाम भी चीन की तरह ही होगा, टाइफून बोलते हैं। चीन में चक्रवात को टाइफून बोलते हैं। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका, जो कहाँ का है? ऑस्ट्रेलिया का। ऑस्ट्रेलिया का, ऑस्ट्रेलिया में इसे क्या बोलते हैं? विली विली, कहीं कहीं वोली वोली बोलते हैं। लिखा मिलेगा आप लोगों को, तो वो भी आप लोग मार्क कर सकते हैं। तो इसे हम लोग बांट लेते हैं, याद करने के ट्रिक देख लेते हैं। भारत चक्रवात, यूएसए मैक्सिको टॉर्नेडो, बनता कहां से है? मैक्सिको से। कैरेबियन सागर हरिकेन के नाम से। चीन टाइफून, ऑस्ट्रेलिया में विली विली। तो 1 2 3 4 टोटल 5 कंट्रियों में ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसे समझना कि इसे क्या बोलते हैं, कैसे इस पर बात होती है। अब हम लोग बात करेंगे, इसे आप लोग याद कर लीजिए। अब इसके बाद मैं जिस पर बात करूंगा चक्रवात तथा प्रतिचक्रवात के बारे में, जो एक दूसरे के परस्पर अगेंस्ट होते हैं, मतलब दोनों में अंतर क्या है, इस पर बात करेंगे। उम्मीद करता हूं आप लोग इसे नोट डाउन कर लिए होंगे। आइए, चक्रवात और प्रतिचक्रवात को देखने के लिए हम लोग दोनों को पहले बांट लेंगे। इधर हो गया हमारा चक्रवात, इधर परिचक्रवात। अरे यार ये मार्कर तो मिक्स हो गया, ब्लू और रेड, अच्छा लग रहा होगा आप लोगों को। देखिए चक्रवात की स्थिति मैंने आप लोगों को क्या बताई, ये ऐसे केंद्र होता है, इधर उच्च वायुदाब होता है, यहां निम्न होता है। अब सोचेंगे कि ये बार बार डायग्राम ही क्यों बना रहे हैं, अभी समझ में आएगा आप लोगों के। हवा अंदर की ओर गति करती है, कहां जाने की कोशिश करती है, निम्न वायुदाब में, उच्च वायुदाब से। तो क्या निकल के आता है कि यहां जो वायु अंदर की ओर आती है, अंदर बोले तो केंद्र की ओर, यहां बाहर। बहुत गौर से देखिएगा कैसे, ये केंद्र हो गया, ये जो बाह्य क्षेत्र होता है यहां का वायुदाब इसमें निम्न होता है और यहां का उच्च होता है। तो आप लोगों को मैंने कई बार पढ़ाया है कि हमेशा उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर वायु गति करती है, तो इसकी मेन रीजन ये इसका निकल के आता है। और जो दूसरा है कि यह उत्तरी गोलार्ध में, अभी मैंने बताया था, उत्तरी गोलार्ध में एंटी क्लॉकवाइज चलता है और ये उत्तरी गोलार्ध में क्लॉकवाइज चलता है, और ये दक्षिणी गोलार्ध में कैसे चलता है, क्लॉकवाइज। और ये दक्षिणी गोलार्ध में कैसे चलेगा, जब ये क्लॉकवाइज चल रहा है तो ये तो भाई इसका अगेंस्ट विरोधी ही है, तो यह कैसे चलेगा, एंटी क्लॉकवाइज। तो यहां से एक चीज निकल के आती है, क्या कि जो चक्रवात होता है वो हमेशा उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज चलता है, और जो प्रतिचक्रवात होता है या परिचक्रवात होता है उसकी स्थिति क्या होती है, वो उत्तरी गोलार्ध में क्लॉकवाइज चलेगा और दक्षिणी गोलार्ध में एंटी क्लॉकवाइज वो गति करेगा। और जब चक्रवात आता है तो इससे क्या होता है, आंधी, तूफान, वर्षा की स्थिति बनती है। परिचक्रवात होता है तो मौसम साफ होता है, क्योंकि यहाँ के जो बादल होते हैं निम्न उच्च वायुदाब से सीधे निम्न वायुदाब की ओर ऊपर की ओर गति कर जाते हैं, तो मौसम साफ हो जाता है। तो क्या निकल के आता है अंतर, इससे वर्षा, आंधी, तूफान की स्थिति बनती है और परिचक्रवात से मौसम साफ होता है, मौसम साफ होता है। तो यही तीन चार अंतर ऐसे हैं कि जो आप लोगों को पढ़ने चाहिए चक्रवात तथा प्रतिचक्रवात के बारे में। तो जहां तक मुझे लगता है कि जितनी चीजें मैंने आप लोगों को बताई वो क्लियर हो गई होंगी, और मैं ये भी नहीं कह सकता कि मैंने वर्षा से रिलेटेड सारी चीजें आप लोगों को बता दी। क्यों? क्योंकि पता है पढ़ाई ऐसी चीज है ना कि ये खुद एक महासागर है, इसमें जितनी डुबकी लगाओगे, जितना लगा सकते हो उतनी डुबकी लगाओ, ये कभी खत्म नहीं होता। तो इसलिए मैं यही कहूंगा कि जितनी चीजें मैंने बताई इसे आप लोग एक से दो बार रिवाइज करिए, नोट्स बनाइए और इसे पढ़ते रहिए, और साथ में आप लोग बुक भी पढ़ते रहिए, क्योंकि यहाँ से पढ़ने के बाद अगर आप लोग बुक उठाएंगे तो देखेंगे कि काफी सारी ऐसी चीजें होंगी जो मुझसे शायद छूट गई होंगी, क्योंकि मैंने कोशिश तो पूरी तरह से की थी सारी चीजें बताने की। अगर गलती से भी कोई चीज छूट गई होगी तो आप लोग जो बुक पढ़ेंगे, एमसीक्यू सॉल्व करेंगे, पेपर उठा के देखेंगे, उसमें जो क्वेश्चन होगा तो आप लोगों का क्लियर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों में शेयर करिए, नए हो चैनल को सब्सक्राइब करिए, और जिस तरह से प्यार दे रहे हैं प्यार बनाए रखिए। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय। ख्याल रखिए आप लोग अपना।